हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे मेथी मलाई। तो चलिए इसके लिए मैंने तैयारी कर ली है। ये मैंने ले लिया है टोमेटो प्यूरी, अदरक लहसुन का पेस्ट और साथ में लिया है शिमला मिर्च और मोटा कटा हुआ प्याज और साथ में ये मेथी। तो चलिए बनाते हैं मेथी मलाई। कढ़ाई में मैंने ऑयल ले लिया है और इसमें मैं डाल रही हूँ ये प्याज। प्याज को मैंने रफली काट लिया है। इसको मैं हल्का सा भून लूँगी। बस एक मिनट मैंने इसे भून लिया है। इसको मैं कटोरी में निकाल दूँगी। इसी तेल में मैं तड़के में डाल रही हूँ ज़ीरा और डाल लूँगी ये शिमला मिर्च। शिमला मिर्च मैंने एक ली है जिसे मैंने रफली काट लिया है और यहीं पर डाल रही हूँ अदरक लहसुन का पेस्ट। एक मिनट इसे भी भून लेंगे और डाल रही हूँ आधा छोटा चम्मच नमक, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर। इनको भी दो मिनट भून लूँगी। दो मिनट भूनने के बाद अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ ये टोमेटो प्यूरी। ये टोमेटो दो medium size के टोमेटो थे जिसकी मैंने प्यूरी बना ली। इसको भी थोड़ी देर पका लेते हैं मसालों के साथ टमाटर को। दो मिनट मैंने मसाले और टमाटर को अच्छे से पका लिया है। अब यहीं पर ऐड कर रही हूँ ये कटी हुई मेथी और इसे ढक करके पका लेंगे। लगभग सात से आठ मिनट इसको मैं ढक करके पका लूँगी। लगभग आठ से दस मिनट मैंने सब्जी को ढक करके पका लिया है। सब्जी अच्छे से पक गई है। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी ये भुना हुआ प्याज। प्याज को मैंने हल्का सा भून के अलग निकाल लिया था फर्स्ट में ही। प्याज को हमने गलाना नहीं है, प्याज को बड़े पीसों में इसमें छोड़ना है। प्याज का टेस्ट अच्छा आता है अगर वो थोड़े बड़े पीसेस में हो सब्जी में। मेथी मलाई में प्याज का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। यहाँ पर मैं थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी इसमें और एक मिनट इसे पका लूँगी। अब मैं इसमें ऐड करने जा रही हूँ ये cream. Cream लगभग चार चम्मच है। अगर आपके पास cream ना हो, घर पर फ्रेश मलाई हो तो आप इसमें मलाई भी ऐड कर सकते हैं और अगर मलाई भी ना हो तो आप इसमें दही भी डाल सकते हैं, पर दही खट्टी नहीं होनी चाहिए। फ्रेश दही आप इसमें डाल सकते हैं। दो मिनट मैंने इसे पका लिया है मलाई डाल के। देख लीजिए मेथी मलाई बन कर के बिल्कुल तैयार है। तो फ्रेंड्स, ये रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ आप मुझे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। मैं मिलती हूँ अब आपको अपनी अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।